हेलो स्टूडेंट्स, मैं सुधा स्वागत करती हूँ आप सबका आपके अपने चैनल Tayari Online में। आज हम डिस्कस करेंगे वर्कशीट नंबर 89। Worksheet नंबर 89 Class 6-8 का वर्कशीट है। बच्चों, यहाँ आप अपना नाम लिखें और यहाँ आप अपने कक्षा अध्यापक का नाम लिखें। वर्कशीट है 5 December 2020 का। तो बच्चों, जैसा कि इमेज को देख के ही पता चल रहा है कि आज का जो वर्कशीट है वह वर्कशीट किससे रिलेटेड है। वह वर्कशीट संबंधित है सड़क, ट्रैफिक सिग्नल, ट्रैफिक वाहन और ट्रैफिक पुलिस कंट्रोल से। तो चलिए, यहाँ पहला प्रश्न हमारा दिया गया है, नीचे दिए गए चित्रों में दी गई चीज़ों को पहचान कर उनके नाम लिखिए। तो यहाँ पहला जो हमारा चित्र है वह किसे दर्शा रहा है? ये है सड़क का चित्र। क्या हो गया ये? सड़क। दूसरा चित्र देखिए, जब भी आप घर से बाहर निकले होंगे तो आपने इस तरह का चित्र देखा होगा। ये किसका चित्र है? ये ट्रैफिक सिग्नल का चित्र है। तो यहाँ हम लिखेंगे ट्रैफिक सिग्नल का। हम सब ने यह सिग्नल देखा है, जैसे ही लाल बत्ती जलती है गाड़ी क्या हो जाता है? रुक जाता है। तो ये हो गया हमारा ट्रैफिक सिग्नल। अब देखिए तीसरा इमेज। तो यहाँ देखिए तीसरा इमेज हमारा क्या है? तीसरे इमेज में हम देख रहे हैं वाहनों को। तो यहाँ पे हम लिखेंगे ट्रैफिक वाहन। इस तरीके से आप यहाँ पर लिखिए ट्रैफिक वाहन। और चौथा इमेज हमारा है ट्रैफिक पुलिस का, जो क्या करती है? ट्रैफिक को कंट्रोल करती है। जहाँ अत्यधिक भीड़ भाड़ होता है वहाँ ट्रैफिक कौन कंट्रोल करता है? तो वहाँ ट्रैफिक कंट्रोल करता है ट्रैफिक पुलिस। इसे हम कंट्रोलर भी कहते हैं। चलिए, तो ये हो गया हमारा प्रश्न संख्या पहले का उत्तर। अब हम देखेंगे प्रश्न संख्या दो क्या है हमारा। तो यहाँ देखिए प्रश्न संख्या दो, ऊपर दिए गए चित्रों के नाम लिखकर बताइए कि उनके क्या-क्या कार्य हैं। हमें बताना है बच्चों कि सड़क का क्या कार्य है और ट्रैफिक सिग्नल का क्या कार्य है, ट्रैफिक वाहन का क्या कार्य है और ट्रैफिक पुलिस का क्या कार्य है। तो हमें इनके कार्य बताना है। तो देखिए सबसे पहला हमारा क्या था? सड़क। तो यहाँ हम लिखेंगे सड़क, ये हो गया। अब इसका क्या कार्य है? सड़क का प्रयोग बच्चों आवागमन के लिए किया जाता है। तो यहाँ हम लिखेंगे आवागमन के लिए इसका प्रयोग किया जाता है, प्रयोग किया जाता है। चलिए अब हम देखेंगे दूसरा। दूसरा इमेज हमारा है बच्चों ट्रैफिक सिग्नल। तो यहाँ हम नाम लिखेंगे ट्रैफिक, नीचे लिख देंगे सिग्नल, क्योंकि यहाँ पे स्पेस कम है तो हम इसके लिए इसे नीचे लिख देंगे। ट्रैफिक सिग्नल का क्या काम होता है? तो यह क्या कार्य करता है? यातायात को नियंत्रित करता है। तो यहाँ हम लिख देंगे यातायात को नियंत्रित करता है। आप लोगों ने भी देखा होगा चौराहे पे ट्रैफिक सिग्नल लगा होता है। ट्रैफिक सिग्नल जब जैसे ही लाल बत्ती जलती है तो गाड़ियाँ रुक जाती है और दूसरे तरफ की गाड़ियाँ चलनी शुरू हो जाती हैं। तो ट्रैफिक सिग्नल से बहुत सारे फ़ायदे हैं। एक्सीडेंट नहीं होता है अगर लोग उसका पालन करते हैं और जाम भी नहीं लगता है। तीसरा इमेज हमारा है ट्रैफिक वाहन। यहाँ हम लिखेंगे ट्रैफिक वाहन। अब देखिए इसके द्वारा लोगों इसके द्वारा लोगों और वस्तुओं को क्या किया जाता है? एक स्थान से दूसरे स्थान पर पहुंचाया जाता है। तो यहाँ पे इस प्रकार से आपको इसका आंसर लिखना है। वस्तुओं का आवागमन। आवागमन करने का अर्थ होता है बच्चों एक जगह से दूसरी जगह ले जाना। आवागमन एक जगह से दूसरी जगह पर होता है। ठीक है, ठीक है बच्चों, ट्रैफिक इसके द्वारा लोगों और वस्तुओं का आवागमन एक जगह से दूसरी जगह होता है, यानी वाहन से लोग एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं। चौथा है हमारा ट्रैफिक पुलिस। ट्रैफिक पुलिस का क्या कार्य होता है ये मैंने आपको बताया अभी। ट्रैफिक पुलिस क्या करता है? ट्रैफिक को कंट्रोल करता है। जहाँ बहुत ज़्यादा भीड़ भाड़ होता है उस जगह पे ट्रैफिक पुलिस ट्रैफिक को कंट्रोल करता है। तो इसका उत्तर आप इस प्रकार लिखेंगे, इसका या इनका इनका मुख्य कार्य मुख्य कार्य भीड़ भाड़, जहाँ पे बहुत ज़्यादा भीड़ भाड़ होती है उस जगह पे ये क्या करते हैं, ट्रैफिक को कंट्रोल करते हैं। भीड़ भाड़ वाले इलाके तथा चौराहे, चौराहे पे भी ये क्या करते हैं, ट्रैफिक को कंट्रोल करते हैं। चौराहे पर ट्रैफिक कंट्रोल करते हैं। ठीक है, अब तीसरा प्रश्न देखिए बच्चों। तीसरा प्रश्न हमारा है, दिल्ली प्रदेश में प्रदूषण की रोकथाम के लिए जिस प्रकार गाड़ियों और ऑड इवन नंबर के अनुसार गाड़ियों के चलने की व्यवस्था की गई, उसी प्रकार वर्तमान समय में भी एक पहल की गई जिसका नारा नीचे भी दिया गया है। इसको पूरा कीजिए और अपने परिवारजनों के साथ इसके बारे में चर्चा कीजिए। अब देखिए यहाँ हमें एक नारा लिखना है, तो रेड लाइट, यहाँ पे आपको लिखना है रेड लाइट ऑन, गाड़ी क्या हो जानी चाहिए, ऑफ। जैसे ही रेड लाइट ऑन होती है हमें अपने गाड़ियों को बंद कर देना चाहिए, जिससे पेट्रोल भी बचत होता है और हमारा पर्यावरण भी प्रदूषित नहीं होता है। तो बच्चों ये था वर्कशीट नंबर 89। वर्कशीट आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट करके अवश्य बताएं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो मिलते हैं अगले वर्कशीट में। आप सबका धन्यवाद।